आपकी हेल्दी प्रेगनेंसी कंसीव होने के लिए आपके पीरियड साइकिल का रेगुलर होना ज़रूरी है। पीरियड अगर आपका रेगुलर है, आपको खुल के पीरियड आते हैं, नियमित आते हैं, तो इसका मतलब ये होता है कि प्रेगनेंसी रुकने में ज़्यादा परेशानी नहीं है। लेकिन वहीं पर अगर पीरियड में डिस्टर्बेंस है, अगर पीरियड इरेगुलर हैं और काफ़ी ज़्यादा रुक रुक के आते हैं, कई बार दिन चढ़ चढ़ के आते हैं या फिर उनकी फ़्लो अच्छी नहीं है, क्योंकि देखिए डिफरेंट डिफरेंट महिलाएं और सबकी पीरियड साइकिल अलग अलग, किन्हीं को बहुत शॉर्ट पीरियड आता है, किसी को एक से दो दिन का पीरियड आता है, किसी को सात से आठ दिन भी चलते हैं, यानी कि किसी को फ्लो बहुत ज़्यादा आता है, किसी को कम आता है और सबके कलर में भी काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस होता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने Period ke blood ka colour को देख के ये कैसे एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपकी प्रेगनेंसी इस मंथ में रुकेगी या फिर नहीं रुकेगी। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल Twins My World पे बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो एक बार सब्सक्राइब का मौका ज़रूर दें और मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना ना भूलें। अब बढ़ते अपने टॉपिक के तरफ कि पीरियड का कलर इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि बहुत सारी अगर जैसे भी महिलाएं बहुत सारे दिनों से अगर ट्राई कर रही हैं, काफ़ी ज़्यादा कोशिशें कर रही हैं, तो अगर उनके पीरियड में कुछ डिफरेंस है, कुछ अगर इरेगुलरिटी है, साथ ही साथ कलर में भी डिफरेंस है, जिसके वजह से उनकी प्रेगनेंसी नहीं कंसीव होती है। अगर मोटे-मोटे तौर पे बात की जाए तो उनको अगर पीसीओडी है, पीसीओएस है या फिर कुछ सिस्ट बनने की समस्या है, कुछ ऐसे फिब्रॉइड्स हैं जो कि उनके पीरियड साइकिल को बिल्कुल इरेगुलर रखे हुए हैं, तो उससे भी उनकी प्रेगनेंसी नहीं रुकती है। लेकिन पीरियड का जो फ्लो होता है आपका बिल्कुल नॉर्मल अगर है, अगर रेड ब्राइट कलर के आपकी जो फ्लो है, आप अपने फ्लो को बिल्कुल फर्स्ट डे से और लास्ट डे से कंपैरिजन नहीं करेंगे। बिल्कुल बीच के दिनों में जब आपका फ्लो बिल्कुल रेगुलर आ रहा है, मतलब कि दूसरे और तीसरे दिन का जो फ्लो होता है, अगर उसमें आपको फ्रेशनेस दिख रही है, अगर आपका ब्लड रेगुलर आता है, सही मात्रा में आता है, क्योंकि जो सही मात्रा होती है वो अस्सी एम एल तक आपकी सही मात्रा होती है। इतना अगर आपका पीरियड का फ्लो आता है, यानी कि तीन से पाँच दिन मोटे-मोटे तौर पे अगर बात की जाए तो वो नॉर्मल साइकिल होती है और सही समय पे अगर आ रही है, जैसे अट्ठाईस दिन की बायोलॉजिकली ऐसा देखा जाता है कि अट्ठाईस दिन पे साइकिल रिपीट होती है, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको एग्जैक्टली अट्ठाईस दिन पे ही आए। अगर आपको उनतीस दिन तीस दिन पे भी अगर पीरियड साइकिल रेगुलेट हो रही है, नियमित अगर हो रही है, तो ऐसे केस में भी आपको समझ जाना चाहिए कि अगर आप सही टाइम पे ट्राई करते हैं तो डेफिनेटली पीरियड आपका रुक जाएगा, यानी कि प्रेगनेंसी आपकी रुक जाएगी। लेकिन बहुत बार क्या होता है कि अगर आपका पीरियड बहुत ही अलग कलर का है, जैसे कि अगर पिंक कलर का है और वो बहुत ही रुक रुक के आ रहा है, जैसे कि जिस समय अगर आपका पीरियड का डेट है उसके दो तीन दिन पहले आपको वाटर का डिस्चार्ज आता है, आपको पतले एकदम पिंक से डिस्चार्ज हो जाते हैं, उसके बाद तीन से पाँच दिन के बाद खुल के पीरियड आते हैं, तो ऐसे केस में एक संभावना ये देखी जाती है कि आपके शरीर में कहीं ना कहीं पीसीओडी या फिर पीसीओएस होने के संकेत दर्शाते हैं। इसका मतलब कि आपकी पीरियड साइकिल रेगुलर नहीं मानी जाएगी और आपको हार्मोन के इम्बैलेंसेस हो सकते हैं। तो ऐसे केस में आपको अपने नियरेस्ट डॉक्टर से मिलने की ज़रूरत है। वो आपको सही से गाइड कर देंगे। आपकी प्रेगनेंसी को सस्टेन करने के लिए ज़रूरी है कि आपके पीरियड को रेगुलर वो करने के लिए आपको दवाइयाँ भी प्रिस्क्राइब करेंगी। लेकिन अगर घरेलू तौर पे और आयुर्वेदिक का उपचार लेके अगर आप अपने पीरियड साइकिल को रेगुलर करना चाहते हैं तो आप मेरे वीडियोस को एज अ रेफरेंस देख सकते हैं। उससे भी बहुत सारी महिलाओं को फ़ायदा हुआ है। एंड स्क्रीन पे एक वीडियो की लिंक लगा दूंगी, तो देखना ना भूलिएगा। अब रही बात कि जब अगर आपके पीरियड का कलर अगर ब्राउनिश कलर का होता है उस टाइम पे क्या आपकी प्रेगनेंसी रुकेगी, तो मैं आपको यही बताना चाहूँगी कि कई बार अगर आपके यूट्रस में काफ़ी देर तक अगर ब्लड कलेक्ट रहता है, यानी कि काफ़ी दिन चढ़ चढ़ के अगर पीरियड आ रहे हैं, ऐसे केस में भी ब्लड ऑक्सीडाइज हो जाता है और इसका कलर ब्राउन होता है, जो कि बिल्कुल नॉर्मल प्रक्रिया है। ऐसे केस में भी आपको आपके पीरियड साइकिल को रेगुलर करने की ज़रूरत है, क्योंकि जब आपका पूरा फ्लो आने लगता है, दो से तीन दिन वाला जो फ्लो होता है, उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस बार वाला जो ब्लड है वो आपकी प्रेगनेंसी को सपोर्ट करेगा या फिर नहीं करेगा। लेकिन उसके साथ ही साथ ज़रूरी है कि आप सही टाइम पे रिलेशन में भी रहें। आपको कब कब रिलेशन बनाना चाहिए सबके ऊपर मैंने वीडियोस बनाया है, जो भी ज़रूरी वीडियो की लिंक होगी मैं आई बटन पे डाल दूंगी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात करते हैं कि अगर आपके पीरियड का जो फ्लो है, अगर कई बार आपको ऐसा लगता है कि बिल्कुल हल्की सी स्पॉटिंग आई है, वो भी जिस समय आपका पीरियड का डेट है उसके करीब एक हफ्ते पहले या फिर दस दिन पहले अगर आपको स्पॉटिंग जैसी फील होती है या फिर ये स्पॉटिंग बंद हो जाती है, बिल्कुल हल्की सी पिंक या फिर हल्की ब्राउनिश टाइप की भी अगर डिस्चार्ज आती है, तो हो सकता है कि ये आपकी Implantation bleeding हो। क्योंकि सेवेंटी से एट्टी परसेंट जो महिलाएं होती हैं, अगर उनकी प्रेगनेंसी की शुरुआती दिनों की अगर बात की जाए तो उनकी प्रेगनेंसी की जो शुरुआती लक्षण होते हैं वो होती है Implantation bleeding. तो अगर आपको Implantation bleeding दिख रही है, अगर इस तरह की स्पॉटिंग आके फिर बंद हो गई और आपका पीरियड मिस हो गया, तो मिस होने के बाद आपको करीब एक हफ्ते के बाद टेस्ट किट का ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए। वहाँ पर आप कंफर्म ये पाइएगा कि आपको डबल लाइन दिखती है। और ये गुड न्यूज़ मेरे चैनल पे बताना मत भूलिएगा, क्योंकि डबल लाइन आने का मतलब होता है कि काफ़ी ज़्यादा खुशियाँ आना, आपका जो इंतज़ार है वो कम हो गया, ख़त्म हो गया। तो अपनी खुशियों को ज़रूर शेयर करिएगा मेरे साथ, क्योंकि मुझे भी काफ़ी अच्छा लगता है आप सबकी प्रेगनेंसीज कंसीव हो रही हैं। आप सबकी प्रेगनेंसी बहुत ही जल्दी कंसीव हो, आपको एक हेल्दी बेबी आप कंसीव करें, इसी दुआ के साथ अब ये वीडियो एंड करती हूँ। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना ना भूलें। Thank you so much for watching Twins My World.